नमस्कार दोस्तों, UNIQUE CLASSES Lucknow में आपका स्वागत है। आज हम लोग भारत की भूगर्भिक संरचना पढ़ेंगे। काफ़ी यहाँ से क्वेश्चन पिकअप किए जाते हैं, जैसे किए जा सकते हैं, जैसे भारत की सबसे समृद्ध चट्टान कौन सी है, ठीक है, धारवाड़ क्रम की चट्टान किस नंबर की क्रम की चट्टान आती है, भारत में सर्वाधिक कोयले का उत्पादन किस क्रम की चट्टान में होती है, या पूरे विश्व में सर्वाधिक कोयले का उत्पादन किस क्रम की चट्टान में होती है, कुड़प्पा में होती है या गोंडवाना क्रम की चट्टान में होती है, है ना। और इसके अलावा धात्विक खनिज के लिए कौन सी चट्टान प्रमुख होती है, या सबसे प्राचीन चट्टान निम्नलिखित में कौन सी है, आर्कियन क्रम की है या गोंडवाना की है या टर्सरी की है, या नवीनतम क्रम की चट्टान कौन सी है, या फिर पूछा जाता है कि हिमालय पर्वत तंत्र निम्नलिखित में से किस युग में आती है या किस चट्टान का भाग है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को आराम से कैसे आप मैपिंग के थ्रू समझ करके क्लियर कर लेंगे। तो आइए आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। भारत की भूगर्भिक संरचना क्या होती है। भूगर्भिक संरचना, भूगर्भिक का मतलब होता है पृथ्वी के गर्भ में, अर्थात पृथ्वी के अंतरतम में, ठीक है, इंटीरियर ऑफ अर्थ में क्या या किस प्रकार की चट्टान पाई जाती है, उसका अध्ययन ही क्या कहलाता है, भूगर्भिक संरचना। क्लियर। तो भारत में भूगर्भिक संरचना के आधार, भूगर्भिक संरचना को मुख्यतः आठ प्रकार की चट्टानों में विभाजित किया गया है। तो इसका बड़े एग्जाम्स में इसका क्या पूछा जाता है, इसका क्रम भी पूछा जाता है कि निम्नलिखित में कौन सी क्रम का निर्माण, मतलब कैसे निर्माण की प्रक्रिया के क्रम में कौन सा क्रम सही है, ठीक है, और बाकी उससे रिलेटेड विशेषताओं से संबंधित भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे एक एक करके हम लोग लिखेंगे और समझते जाएंगे और ठीक है आगे बढ़ते जाएंगे। पहली जो क्रम की चट्टान है उसे हम कहते हैं आर्कियन क्रम की चट्टान। क्या कहते हैं? आर्कियन क्रम की चट्टान। पहली कौन सी है? आर्कियन क्रम की चट्टान, आर्कियन क्रम की चट्टान। ओके, एक बार आप इसे अच्छे से समझो, कभी भी भूलेगा ही नहीं। चलिए अब मैं यहाँ पर इसकी मैपिंग करता हूँ, समझाता हूँ आपको। जैसे ये है पूरी पृथ्वी हम लोगों की, ठीक है, ये है पृथ्वी। अगर कहा जाए कि पूरी पृथ्वी पे सबसे पहले निर्मित चट्टान कौन सी थी, तो आप कहना कि पृथ्वी ही, पृथ्वी पहले क्या थी, आज से 4.6 अरब वर्ष पहले, बिलियन वर्ष पहले पृथ्वी आग का गोला थी, अर्थात पृथ्वी अस्तित्व में आई। और आग का गोला का मतलब है कि वो खुद भी आग की तरह जल रही थी, जिस कारण जिस कारण से इस पर जो चट्टान हुई कोई नियमित चट्टान नहीं देखने को मिलेगी। और जब ये ठंडी हुई, जब ये ठंडी हुई तो जो चट्टान पहली बार निर्मित हुई, अर्थात जो प्राथमिक चट्टान निर्मित हुई, वही चट्टान जो सबसे प्राचीन थी, वही चट्टान कौन सी है? आर्कियन क्रम की चट्टान। ठीक है, तो अब यहाँ से क्वेश्चन कैसे आप पिकअप करेंगे वो देखते जाइए। इसकी प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, जैसे पृथ्वी की सबसे प्राचीनतम चट्टान कौन होगी? यही होगी प्राचीनतम चट्टान। ओके, अगर कहा जाए कि जब ये प्राचीनतम चट्टान होगी तो इसी के टूटने फूटने से अन्य चट्टान का निर्माण हुआ होगा, है या नहीं? इसी के टूटने फूटने से जो अन्य चट्टान का निर्माण हुआ होगा उसका माता पिता तो यही चट्टान है ना, आर्कियन क्रम की चट्टान है, इसलिए इसे क्या कहते हैं? इसीलिए इसे पेरेंटल रॉक कहते हैं। क्या बोलते हैं? पेरेंटल रॉक भी कहते हैं, या इसे क्या कहते हैं? पैतृक, पिता की तरह, मतलब इसी से निर्मित अन्य चट्टानें होंगी, आगे देखेंगे, इसीलिए इसे क्या कहते हैं? पैतृक चट्टान भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पैतृक चट्टान कहते हैं। इन्हीं चट्टानों से अन्य शेष चट्टानों का क्रमानुसार कई अरबों करोड़ों वर्षों के बाद, ठीक है, पश्चात निर्माण होगा, तो इसीलिए इसे क्या कहते हैं? प्राथमिक चट्टान भी कहते हैं। क्या कहते हैं? प्राथमिक चट्टान। ये सब पेपर में आते हैं, एट it is शब्द का प्रयोग किया जाता है, इसे ध्यान से समझेंगे, तो इन्हें प्राथमिक चट्टान भी कहते हैं। ठीक, अब इसका उदाहरण देख लें, अन्य एक दो विशेषताएं देख लें कि क्या जब पृथ्वी आग का गोला थी तो क्या उस समय हम आप उम्मीद कर सकते हैं कि क्या पृथ्वी पर जीवन हुआ होगा, पेड़ पौधे जीव जंतु उत्पन्न हो सकते हैं? तो संभव ही नहीं था। इस कारण से इस प्रकार की चट्टान में कभी भी आप जीवाश्म ढूंढेंगे, क्या ढूंढेंगे? जीवाश्म ढूंढेंगे। ठीक है, ये आपको कॉन्सेप्ट से समझा दे रहा हूँ। जीवाश्म ढूंढेंगे तो इसमें कभी नहीं मिलेंगे। क्यों? क्योंकि जीवाश्म किसका बना होता है? जीव जंतु का होता है, या इसमें क्या होंगे? पेड़ पौधे होंगे। तो ना तो पेड़ पौधे थे और ना तो जीव जंतु थे, तब इसलिए इस प्रकार की चट्टान में जीवाश्म आप ढूंढ ढूंढेंगे बिल्कुल नहीं मिलेगा। ये क्वेश्चन खूब पूछा जाता है। अब आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, क्या ये परतदार होती है? बोलिए, कोई भी चीज़ आप, कोई भी खाना ही हो क्यों ना, उबाल दीजिए, ठीक है, सब्जी ही हो, कोई एवरीथिंग, कोई भी चीज़ यदि आप उबाल दें, ठीक है, अर्थात यदि आग का गोला थी, ठीक है, तो इस प्रकार की जो चट्टान होगी वो अनइवन होगी, निरंतरता उसमें नहीं मिलेगी, अर्थात उसमें परतदार क्रम, परत का क्रम कभी नहीं मिलेगा। इसीलिए पूछा जाए तो कहना आप परतदार नहीं होती, परतदार नहीं होती, ठीक है। अन्य विशेषता की बात करें, ठीक है, तो जो भी, जो भी अग्नि अर्थात जो चट्टान अग्नि के माध्यम या पृथ्वी के अंतरतम से बाहर आती है या अग्नि के प्रभाव से बनती है, उसे क्या कहते हैं? उसे ही कहते हैं बेसाल्टिक रॉक। क्या कहते हैं? बेसाल्टिक रॉक कहते हैं। तो ये आप देखेंगे तो आज इसे आप आसानी से ग्रेनाइट, ठीक है, ग्रेनाइट और नीस में, ग्रेनाइट और नीस में इसका क्या हो रहा है? रूपांतरण लगातार हो रहा है। क्लियर, ये बात हो गई। अगर कहा जाए कि सबसे कठोर होगी तो यह अत्यंत कठोर होती है, ठीक है। अब इसकी अन्य कौन सी विशेषता है एक, इसमें बहुत धात्विक खनिज इसमें मिलते हैं। इसमें जीवाश्म नहीं मिलते लेकिन धात्विक खनिज इसमें मिलते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी के अंतरतम से यदि भी आज भी अगर ज्वालामुखी निकलती है तो उसमें जीवाश्म तो नहीं टिकते, परंतु सोना, चांदी, ठीक है, क्रोमियम, मैग्नीज, टिन, ये प्र, इस प्रकार के धात्विक खनिज क्या होते हैं, उससे निर्मित होते हैं। ओके, तो ये प्रमुख विशेषताएं किसकी थी? आर्कियन क्रम की चट्टान की। ओके, अब हम लोग देखें इसी क्रम की चट्टान अर्थात जो पहले बनी चट्टान थी पृथ्वी के ठंडा होने पे वो आर्कियन थी। इस चट्टान के टूटने अर्थात अपरदन से, ठीक है, अपरदन, और अपरदन होगा तो कहीं जाकर के उसका क्या होगा, कहीं उसके निक्षेपण भी होगा, ठीक है। तो इस प्रकार अपरदन व निक्षेपण की प्रक्रिया के द्वारा, ठीक है, जहाँ पर मतलब निक्षेपण माने जमाव, तो यहाँ पर आकर के जो आर्कियन क्रम की चट्टान जमा होगी, इससे जो चट्टान निर्मित होती है वो कौन सी चट्टान होती है? ये है आपकी धारवाड़ क्रम की चट्टान। कौन सी है? धारवाड़ क्रम की चट्टान। ओके, अगर कोई कहे कि धारवाड़ क्रम की चट्टान क्या है तो आप कहना कि आर्कियन क्रम की चट्टान के ही अपरदन और निक्षेपण से जो निर्मित चट्टान है वो क्या है? धारवाड़ क्रम। इसीलिए तो इसे प्राथमिक, पैतृक और पेरेंटल रॉक कहते हैं, क्योंकि इसी से निर्मित है। वो कॉन्सेप्ट क्लियर? ठीक। अब धारवाड़ क्रम की चट्टान का नाम धारवाड़ ही क्यों है? अच्छा, इसमें एक उदाहरण और देख लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। आप देखेंगे, ठीक है, तो इस प्रकार की चट्टान आपको हिमालय पर्वत तंत्र के नीचे अर्थात भूगर्भ में भी देखने को मिलेगा। प्रायद्वीपीय भारत तो इसी से बना हुआ है, ठीक है। और आप देखेंगे तो अरावली जो पर्वत है, अरावली पर्वत, यह दुनिया का सबसे प्राचीनतम पर्वत है, जो किसका बेहतरीन उदाहरण है, तो आर्कियन क्रम की चट्टान का बेहतरीन उदाहरण है। क्लियर। अब धारवाड़ क्रम की चट्टान का नाम धारवाड़ क्यों है, इसकी विशेषता यहाँ पर लिख लेते हैं।
ठीक है, धारवाड़ क्रम की चट्टान धारवाड़ जिले में, अर्थात कर्नाटक के धारवाड़ जिले में मुख्य रूप से देखने को मिली, ठीक है, धारवाड़ जिले में, ठीक है, और वहीं के शिमोगा जिले में मिलती है मुख्यतः। ये दोनों ही जिले कहाँ हैं? कर्नाटक। तो कर्नाटक के धारवाड़ जिले में मुख्यतः सर्वप्रथम और बहुत बड़े पैमाने पर खोजी गई थी, इसीलिए इस क्रम की चट्टान का नाम आज भी क्या है, उसी जिले के नाम पे है, धारवाड़ क्रम की चट्टान। ठीक है, तो ये चट्टान कर्नाटक के धारवाड़ और शिमोगा जिले में बहुतायत रूप से मिलती है, बाकी प्रायद्वीपीय भारत के अन्य भागों में भी देखने को मिल जाती है। इसकी खास बात क्या है कि जब इसके टूटने फूटने से बनी होगी तो ये कैसी होगी, परतदार होगी। ठीक है, और इसमें यदि सोना चांदी, ठीक है, इस प्रकार के क्रोमियम, टिन, निकिल, इस प्रकार की यदि धात्विक खनिज इसमें है तो उसी के टूटने फूटने से जमा होने के बाद यहाँ पर आएंगे तो इसमें भी क्या होंगे, इसमें भी धात्विक खनिज मिलेगा, लेकिन, लेकिन ठीक है, धात्विक खनिज प्राप्त होगा, परंतु पृथ्वी पर अभी जीवन हुआ नहीं है, तो अभी आप जीवाश्म ढूंढने मत चले जाना। ये पेपर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि क्या इसमें जीवाश्म मिलता है, तो इसमें जीवाश्म नहीं मिलेगा। ठीक है, तो इसमें जीवाश्म नहीं मिलेगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, तो ना आर्कियन में मिला ना तो इसमें। अब इसमें धात्विक खनिज की प्रचुरता होती है, क्या होती है, प्रचुरता, अर्थात अधिकता के कारण इसमें इसे क्या कहते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से है, ठीक है, कि इसे इसलिए भारत की समृद्ध चट्टान कहते हैं, भारत की सबसे समृद्ध चट्टान कहते हैं। ठीक है, तो भारत की सबसे समृद्ध चट्टान का उदाहरण कौन सी है, तो धारवाड़ क्रम की चट्टान है। यह पेपर में आता है, आप इसे ध्यान रखेंगे। क्लियर। अच्छा, इसे समृद्ध क्यों कह रहे हैं, आर्कियन को क्यों नहीं कहे, इसी से तो ये निर्मित हुई है, इसी के अपरदन और निक्षालन से हुई, तो इसे क्यों नहीं कहे, इसलिए नहीं कहे क्योंकि यह अत्यंत कठोर होती है, जिसका निष्कर्षण, जिसमें से धातु को निकालना आर्थिक रूप से उतना बेहतर नहीं होता। आर्थिक रूप से वो चट्टान ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसमें, ठीक है, निष्कर्षण अर्थात एक्सट्रैक्शन करना हो यदि किसी भी धात्विक खनिज का तो पैसा कम लगे, है ना, अर्थात जितने का जितने का सामान्य उतना अगर इन्वेस्टमेंट चला जाए तो वह आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण नहीं होता है। ठीक है, इसलिए, इसलिए इसे समृद्ध चट्टान कहते हैं क्योंकि इसमें धात्विक खनिज को आसानी से निकाला जा सकता है। अब एक बेहतरीन क्वेश्चन बताता हूँ आपको, इसीलिए इसमें आप देखोगे तो सोना, ठीक है, सोना, उत्कृष्ट, ठीक है, उत्कृष्ट लोहा, उत्कृष्ट लौह, ठीक है, मैग्नीज, टीन, ये सब तो मिलते हैं, लेकिन ये सोना और लौह उत्कृष्ट रूप में यहाँ देखने को मिलते हैं। क्या ऐसा मैं जो कह रहा हूँ वो बात सही है? तो आप देख लीजिए, केजीएफ मूवी भी देखा होगा आपने, ठीक है, कोलार गोल्ड फील्ड कर्नाटक का, ठीक है। तो कोलार गोल्ड माइन किसके लिए जानी जाती है? गोल्ड के लिए जानी जाती है। वो कहाँ पे है? कर्नाटक में। किस क्रम की चट्टान के अंतर्गत आती है? धारवाड़। क्लियर। अब मैं इस बात को बताता हूँ, लौह इस्पात या लौह अयस्क के लिए बेहतरीन लौह, लौह अयस्क मिलता है क्या? आप जानते हैं कि लौह अयस्क में आप देखेंगे तो हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, ठीक है, इस प्रकार के जो अयस्क हैं उसमें सबसे बेहतरीन कौन सा होता है? तो आप देखेंगे मैग्नेटाइट। कौन होता है? मैग्नेटाइट। तो मैग्नेटाइट बहुत कम मात्रा में अपने देश में मिलता है, ठीक है, लेकिन वो मिलेगा तो कहाँ मिलेगा? धारवाड़ क्रम की चट्टान मिलता है सबसे उत्कृष्ट लौह अयस्क, ठीक है। कहाँ मिलता है आप देख सकते हैं। यह बात अगर सही है तो कर्नाटक में मिलना चाहिए। तो कर्नाटक के आप कुद्रेमुख में देखिए, कुद्रेमुख कर्नाटक में जो लौह अयस्क है, भारत की बड़ी लौह अयस्क खानों में इसका नाम है, तो कुद्रेमुख कर्नाटक में आप देखेंगे तो मैग्नेटाइट आपको लौह अयस्क मिल जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपकी वेरीफाई हो गई है, क्लियर। आंसर यही सब पूछे जाते हैं, ठीक है। कोलार सोने की खान, कोलार या हट्टी की खान सोने की कहाँ है? कर्नाटक में। किस क्रम की चट्टान में? ऐसे ही पेपर में आता है, ठीक है। तो इसे आप विशेषता को ध्यान रखिएगा। परत इसमें परतदार मिलती है, जीवाश्म नहीं मिलता, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसमें भी जीवाश्म नहीं मिलता, यह बात बहुत आवश्यक है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम नेक्स्ट जो क्रम की चट्टान पढ़ेंगे वो कौन सी है? तो ये है आपकी कुड़प्पा क्रम की चट्टान। कौन सी है? कुड़प्पा क्रम की चट्टान। ओके, एक बार आप अच्छे से पढ़ लीजिए, बार बार पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, केवल और केवल रिवीजन की बात रह जाएगी। कुड़प्पा क्रम की चट्टान कैसे बनेगी? तो हमने कहा कि धारवाड़ क्रम की चट्टान, किसकी? धारवाड़ क्रम की चट्टान के ही अपरदन और निक्षालन से, निक्षेपण से जो चट्टान निर्मित होगी उसे क्या कहेंगे? उसे ही आप कहेंगे कुड़प्पा क्रम की चट्टान। अर्थात आर्कियन बनी, आर्कियन के निक्षेपण और अपरदन से कौन सी बनी? धारवाड़ क्रम की चट्टान बन रही है। और इसके अपरदन और निक्षेपण से कौन बन रही है?
कुड़प्पा क्रम की चट्टान। ओके, तो क्या इसमें, जब इसमें धात्विक खनिज है तो क्या इसमें धात्विक खनिज आएगा? बिल्कुल आएगा। आएगा या नहीं? जब इसके टूटने फूटने से कई करोड़ों वर्षों में ऐसे परतदार परतदार अलग अलग समय में जमा हुआ होगा तो परतदार होगी या नहीं? होगी। क्या इससे कम कठोर होगी या ज़्यादा होगी? आर्कियन से कम कठोर होगी या ज़्यादा होगी? तो बाद में निर्मित है इसलिए कम कठोर होगी। समझ गए ना, ये कॉन्सेप्ट है, एक आपने पढ़ा तो उसे लिंक करेंगे। तो धात्विक जो खनिज है इसमें मिलेगा। अब ये कुड़प्पा का नाम कुड़प्पा क्यों है, इसकी विशेषता देख लीजिए। ठीक है, यहाँ पे लिख लेते हैं। कुड़प्पा क्रम की चट्टान का कुड़प्पा नाम इसलिए है क्योंकि कुड़प्पा जिला है। क्या है? कुड़प्पा जिला। अब कुड़प्पा जिला कहाँ है? तो कुड़प्पा जिला है आंध्र प्रदेश में। कहाँ है? आंध्र प्रदेश के कुड़प्पा जिले में इसका विस्तार बहुत बड़ी मात्रा में मिलता है। इस कारण से इसका नाम क्या है? कुड़प्पा क्रम की चट्टान। ठीक है, इसमें भी धात्विक खनिज मिलते हैं। इसमें प्रमुख रूप से आप देखेंगे माइका बहुत अच्छे से देखने को मिल जाएगा। इसीलिए आप देखेंगे कि भारत में सर्वाधिक माइका भी उत्पादन होता है विश्व में, और खास करके आप देखेंगे तो आंध्र प्रदेश में भी माइका का उत्पादन बहुत अधिक होता है। ठीक, तो इस क्रम की चट्टान की बात परतदार होगा। लेकिन एक चीज़ इसमें देखिएगा, अभी भी पृथ्वी पर जीवन ना होने के कारण जीवाश्म अभी भी नहीं मिलते, तो जीवाश्म नहीं मिलते। क्लियर, ये बात आपको पता होनी चाहिए। परतदार होगी तो बिल्कुल परतदार होगी, परतदार होगी तो परतदार होगी, इसकी तुलना में कम कठोर होगी तो बिल्कुल कम कठोर होगी। ठीक है, ये इंपॉर्टेंस है इसकी। ओके, चलिए अब हम लोग किसकी बात करते हैं, अगले चट्टान की बात करते हैं। ये दो तो जिलों के नाम पे थी। अब देखिए अगली है जो, वो विंध्यन क्रम की चट्टान है। क्या है? विंध्यन क्रम की चट्टान। ओके, विंध्यन क्रम की चट्टान किसके निर-, के बाद निर्माण हुई है? तो इन्हीं अर्थात आर्कियन, धारवाड़, कुड़प्पा क्रम की चट्टानों के अपरदन और निक्षेपण जमाव से जिस क्रम की चट्टान का निर्माण हुआ उसे क्या कहा गया? विंध्यन। परंतु अब तक पृथ्वी पर विंध्यन क्रम की चट्टान के निर्माण के पहले, ठीक है, कुछ समय पहले पृथ्वी पर सूक्ष्म जीवों की उत्पत्ति हो चुकी थी। इसलिए जब वो मरेंगे, अर्थात कुड़प्पा क्रम और धारवाड़ क्रम की चट्टान पर जब जीवन उत्पन्न हुआ होगा बाद में, तो वो जब जीव मरेंगे, ठीक है, तो जहाँ पर जाकर के जमा होंगे उसी के जमाव के बाद ही तो विंध्यन क्रम की चट्टान हुई है, उस इन सब क्रम की चट्टान के बाद। इसलिए इस क्रम की चट्टान में आपको क्या मिलेगा, इसमें आपको आसानी से ठीक है, जीवाश्म देखने को मिल जाता है। यही क्वेश्चन पूछा जाता है, आप यहाँ से देख लीजिएगा, यहाँ पर लिख देता हूँ, ठीक है। इसे आप समझ पा रहे होंगे किसकी कौन सी विशेषता है। ये कुड़प्पा क्रम की है, मैं यहाँ पर थर्ड लिख देता हूँ, ये थर्ड है। तो देखिए अब विंध्यन क्रम की चट्टान हम लोगों ने देखा कि इसकी क्या विशेषता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो विशेषता है यह परतदार होती है, ठीक है। कैसी होती है? परतदार होती है। इसमें जीवाश्म मिलते हैं, यह सबसे टर्निंग पॉइंट है। इसमें जीवाश्म मिलते हैं, सूक्ष्म जीवाश्म मिलते हैं, ठीक है। और यह परतदार के साथ साथ कैसी होती है? मुलायम होती है। और इसीलिए इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किस में करते हैं? तो इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा भवन निर्माण में करते हैं। किस में करते हैं? भवन निर्माण में करते हैं। इसी में जो है आप देखोगे तो चूना पत्थर, बलुआ पत्थर और डोलोमाइट, इस प्रकार की चट्टानें आपको आसानी से देखने को मिल जाएंगी। साथ ही साथ आप इस बात को भी समझ सकते हैं कि अशोक के जितने भी शिलालेख हैं, ठीक है, वो सारे किसके बने हैं? तो इसी विंध्यन क्रम की चट्टान से ही बने हैं। आज भी आप देखेंगे तो भारत में जो है मिर्ज़ापुर का जो परतदार चट्टान है वह पूरे भारत में फेमस है इस प्रकार की चट्टान के लिए, ठीक है। आसानी से उसे निकाला जा सकता है परतदार परतदार, और वो मुलायम होने के कारण उस पर कलाकृतियाँ आराम से उकेरी जा सकती हैं, कुछ लिखना हो कुछ बनाना हो, ठीक है। लखनऊ में आप देखेंगे तो पूरा मायावती जी ने पूरा जो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया है, ठीक है, उसमें सब इसी का प्रयोग किया गया है, ठीक है। तो आप देखेंगे विंध्यन क्रम की चट्टान हो गई, ठीक है, भवन निर्माण। अब हम लोग देखें अगला, तो आपको मिलेगा दक्कन क्रम की चट्टान। कौन सी? Deccan trap. Deccan trap, Deccan trap जो चट्टान है, ठीक, इसकी क्या खास बात है बताइए, आप में से कोई भी बताए। दक्कन ट्रैप जो है वो आप देखो यहाँ से क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस बात को आप ध्यान से समझें। आ, मैं इसे मिटा देता हूँ, आप समझ गए होंगे, आप इसे मिटा देता हूँ ताकि इसे कुछ लिखा जा सके, ठीक है। तो दक्कन जो ट्रैप की कहानी है वो ये है कि ये मेसोजोइक एरा में, ठीक है, मेसोजोइक एरा के क्रिटेशियस, ये रटा होना चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। क्रिटेशियस एरा में, क्रिटेशियस एरा में या काल में या युग में, ठीक है, क्रिटेशियस युग में पृथ्वी पर क्या होता है, मतलब भारत में क्या होता है, ज्वालामुखीता की प्रक्रिया होती है, ठीक है। आप देखेंगे कि ये भारत टूट करके आ रहा था, लेकिन वो ज्वालामुखीता समुद्र में हो रही थी और उसी के ऊपर से गुजरता है इस दौरान में, मेन बात ये रहती है। और इस कारण से पृथ्वी के, ठीक है, भारत के ढेर सारे हिस्से पर, खास करके महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तरी कर्नाटक, तमिलनाडु वाले क्षेत्र में क्या है, ज्वालामुखीता के कारण वो लावा आकर के उस पर जमा हो गया और उस लावा के जमा होने से सीढ़ीदार, अर्थात सीढ़ीदार जिसे परतदार कहते हैं, सीढ़ीदार, सीढ़ीदार लावा के जमा होने से किसका निर्माण हुआ? मैग्मा हुआ कब? क्रेटेशियस एज में, एज में। और सीढ़ीदार लावा के जमा होने से किसका निर्माण हुआ? इस दक्कन ट्रैप का निर्माण हुआ, ठीक है। और आज इसी दक्कन ट्रैप के टूटने से जो बेसाल्टिक चट्टान का बना है, किसका? बेसाल्टिक चट्टान का बना है, और इस बेसाल्टिक चट्टान के टूटने फूटने से किसका निर्माण हुई है? तो काली मिट्टी का। किसका? काली मृदा का निर्माण हुआ है। और यह अत्यंत उपयोगी है किसके लिए? कपास की खेती के लिए। इसीलिए इसे क्या कहते हैं? कपासी मृदा कहते हैं। क्या कहते हैं? कपासी मृदा भी कहते हैं। पूछे दक्कन ट्रैप का सर्वाधिक विस्तार कहाँ है, तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र में सर्वाधिक विस्तार है, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आता है, आपको ध्यान रखेंगे, ठीक। उसके बाद आप देखिए अब कौन सी क्रम की चट्टान है, तो गोंडवाना क्रम की चट्टान है। कौन सी है? गोंडवाना क्रम की चट्टान, ठीक। इसे देखिए, यह पेपर के लिहाज से अत्यंत इंपॉर्टेंट है। गोंडवाना क्रम की चट्टान, ठीक है, में खास बात क्या है आप देखेंगे तो भारत का 98% कोयला, 98% कोयला कहाँ होता है, कहाँ से निकलता है? तो गोंडवाना क्रम की चट्टान में ही निकलता है, ठीक है। गोंडवाना क्रम की चट्टान आपको पूरे ये अक्खा पूरा जो प्रायद्वीपीय भारत है वो गोंडवाना क्रम की चट्टान वहाँ पर देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और इस क्रम की चट्टान मुख्यतः आप नदी बेसिन में बहुत आसानी से देख सकते हैं, ठीक है। जैसे, जैसे गोदावरी नदी बेसिन, महानदी बेसिन, ठीक है, जैसे नर्मदा नदी बेसिन, इस प्रकार की बेसिन में आप देखेंगे दामोदर नदी बेसिन, तो वहाँ पर ये चट्टान आसानी से देखने को मिल जाती है। और इसी बेसिन में सबसे ज़्यादा कोयले की खान मिलेगी आपको, ठीक है। तो आप देखेंगे कि जैसे सोन नदी घाटी में सिंगरौली कोयला क्षेत्र है, ठीक है, महानदी घाटी में तलचर उड़ीसा वाला जो क्षेत्र है, ठीक है। आप देखेंगे दामोदर नदी घाटी में तो ढेर सारे कोयला क्षेत्र, रानीगंज, झरिया, रानीगंज, ठीक है। झारखंड में आप देखेंगे झरिया, तो वहाँ पर भी क्या है, सब गोंडवाना क्रम की चट्टान की बहुलता है, ठीक है। यह केवल भारत में ही नहीं, यह पूरे विश्व में कहीं पे भी गोंडवाना क्रम की चट्टान यदि मिलती है तो उसमें सर्वाधिक मात्रा में अगर कुछ मिलेगा तो क्या मिलेगा? कोयला। तो कोयले के लिए पूरे विश्व में जानी जाने वाली चट्टान कौन सी है? गोंडवाना क्रम की चट्टान, ठीक है। अब हम लोग आगे देखें तो टर्सरी क्रम की चट्टान है। कौन सी? टर्सरी क्रम। इसमें पूछा जाए तो सीधे आप कहना कि टर्सरी क्रम की चट्टान से निर्मित क्या है? आप देखेंगे तो हिमालय पर्वत तंत्र जो निर्मित है वो टर्सरी क्रम की चट्टान से ही है, जिसका निर्माण आप देखेंगे तो निर्माण की निर्माण देखेंगे तो आपको इयोसीन से लेकर के, ठीक है, इयोसीन, ओलिगोसीन, ठीक है, मायोसीन, इस एरा में आपको देखने को मिलेगा। तो हिमालय पूछ ले अगर कभी आपसे, हिमालय, हिमालय या जितने भी बलित पर्वत हैं, क्या हैं आज के वलित जो पर्वत हैं वो सब किसके उदाहरण हैं? तो सब इसी के उदाहरण हैं, ठीक है, टर्सरी क्रम की चट्टान का। क्वाटरनरी माने जो फोर्थ एरा में हो रहा है, चतुर्थ युग में हो रहा है, उसे क्वाटरनरी कहते हैं। हिमालय के नीचे आप भारत में देखेंगे तो जो भी नदियों के द्वारा जो अवसाद ला करके जमाए जा रहे हैं, ठीक है, इन अवसादों के द्वारा जो मिट्टी का निर्माण आज बहुत मुलायम है, कल को चट्टान बन जाएगी, वो किस प्रकार की चट्टान है? वो मृदा जिसे हम लोग ऐसे नॉर्मली कह रहे हैं, ठीक है, वो क्या है, चट्टान ही आने वाले कल में चट्टान बदल जाती है, वो सबसे नवीनतम है। तो ये अवसाद जो आज के देखने को मिलते हैं सबसे नवीनतम, तो ये सबसे नवीनतम चट्टान है। क्लियर। अब ये नवीनतम चट्टान आप देखोगे जो अवसादों से निर्मित हो रहे हैं तो इसे ही दो भागों में बांटा जाता है। एक आपको देखने को मिलेगा बांगर और एक कौन सा मिलेगा, खादर। जो नवीन जलोढ़ मृदा होती है, नदियों द्वारा ला करके बिछाई गई होती है, उससे जो निर्मित क्षेत्र है उसे क्या कहते हैं, खादर, खादर क्षेत्र कहते हैं। और जो उससे थोड़ी पुरानी है, जो, जो पहले नदियों द्वारा बनाई गई है बाढ़ के द्वारा, तो उसे क्या कहते हैं, बांगर, जो कम उपजाऊ होती है और ये आज क्या है, ज़्यादा उपजाऊ है। लेकिन है ये क्या, चट्टान का टूटा फूटा भाग ही, अर्थात ये चट्टान ही होती हैं, ठीक है। तो सबसे नवीनतम कौन सी ये है, सबसे मुलायम कौन सी है, तो यही है, ठीक है। और उस टर्सरी की बात देख लिए, गोंडवाना सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है और धारवाड़ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। इस प्रकार आपने, ठीक है, एक एक करके सारे कॉन्सेप्ट के साथ आपने पढ़ा। एक बार आप अच्छे से पढ़ लीजिए, ठीक है, बाद में पूरा का पूरा आपको कॉन्सेप्ट सहित याद हो जाता है, इसमें कोई रटने की ज़रूरत ज़्यादा नहीं पड़ेगी। ओके, तो आज के लिए हम यहाँ पे रुकते हैं। Thank you, thank you class.